नमस्कार, सियासी अखाड़ा देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ वरुण गोयल। आज कई मेहमानों के साथ हम चर्चा करने जा रहे हैं, लेकिन उससे पहले बड़ी खबर आपके टीवी स्क्रीन पर। Haryana की सभी 10 लोकसभा सीटों पर और एक विधानसभा सीट पर मतदान संपन्न हो गया है। मतलब अब यह है कि 6 बज चुके हैं, तो वो लोग जो अब पोलिंग बूथ पर मतदान केंद्र में भीतर चले गए हैं वो वोट डाल पाएंगे, लेकिन बाहर से और लोग अब वोट डालने नहीं आ पाएंगे। Haryana की सभी 10 लोकसभा सीटों पर मतदान संपन्न हो गया है। करनाल विधानसभा सीट जहां पर उपचुनाव था वहां भी मतदान संपन्न हो गया है। फाइनल वोटिंग के आंकड़े कुछ ही देर में हमारे सामने होंगे, लेकिन आपको बता दें कि फिलहाल ये सभी 10 सीटों पर मतदान संपन्न हो गया है और पूरे Haryana में एक दो छिटपुट घटनाओं को छोड़ दें तो मतदान शांतिपूर्ण संपन्न हुआ है। शांतिपूर्ण तरीके से मताधिकार का इस्तेमाल किया गया है। थोड़ी देर में जो फाइनल फिगर है वो हमारे पास आ जाएगी। शाम 5 बजे तक का फिगर है वो बताता है कि 55% मतदान हुआ। अंबाला और सिरसा में सबसे ज्यादा और फरीदाबाद में सबसे कम मतदान देखने को मिला। हमारे वरिष्ठ सहयोगी पवन सिवर हमारे साथ जुड़ गए। पवन, 6 बज चुके हैं, मतदान संपन्न हो गया है। फाइनल फिगर के लिए हमें लगता है कि थोड़ा और इंतजार करना होगा।
हाँ बिल्कुल, अभी इस वक्त मैं Haryana के राज्य के निर्वाचन आयोग के कार्यालय में मौजूद हूं और यहां पर अभी कुछ ही मिनट पहले Haryana के जो मुख्य सचिव TVSN प्रसाद और Haryana के जो मुख्य निर्वाचन अधिकारी अनुराग अग्रवाल हैं, उन्होंने मीडिया से अनौपचारिक बातचीत की है। दोनों अधिकारियों का ये कहना था कि पूरे प्रदेश में शांतिपूर्ण तरीके से मतदान संपन्न हुआ है, कहीं पर किसी भी तरीके से मतदान प्रभावित नहीं हुआ है। उनका ये कहना था कि प्रदेश के जागरूक जो मतदाता हैं उन्होंने अपने मताधिकार का प्रयोग किया है और शांतिपूर्ण तरीके से मतदान प्रक्रिया को संपन्न करवाने में उनकी महत्वपूर्ण भूमिका रही है। इसके साथ ही Haryana के मुख्य सचिव TVSN प्रसाद ने यह भी जानकारी दी है कि जो विधायक राकेश दौलताबाद, जिनका आज आकस्मिक निधन हुआ है, उनको जो है वो राजकीय सम्मान के साथ जो है उनका अंतिम संस्कार किया जाएगा। इसके अलावा अगर मैं पूरे प्रदेश के वोट प्रतिशत की बात करूं तो 5 बजे तक का जो वोट प्रतिशत है वो करीब 56% वोट जो है वो अभी तक सभी जो लोकसभा क्षेत्र हैं उनमें हो चुका है और उसकी आंकड़े राज्य के निर्वाचन आयोग को मिले हैं, यानी 56 56.5% वोट जो है वो अभी तक कैलकुलेट हो चुका है। लेकिन अब जो आखिरी का 1 घंटा जिसमें अभी मतदान चलेगा, जो मतदाता मतदान केंद्रों में जा चुके हैं उनके वोट के कास्ट होने के बाद जब पूरे प्रदेश से आंकड़े राज्य के निर्वाचन आयोग के पास आएंगे उसके बाद उनकी एग्जैक्ट जानकारी जो है वो हम दे पाएंगे। करीब हम उम्मीद कर सकते हैं कि 7 7:30 बजे तक जो है वो पूरी रिपोर्ट जो है वो मिलने की उम्मीद रहेगी। हालांकि पूरी कंपाइलिंग होने में और ज्यादा वक्त लगेगा, लेकिन एक मोटा आंकलन जो है वो 7 7:30 बजे तक होने की उम्मीद की जा रही है।
जी
और अगर हम अपना एक आंकलन देखें तो जो है वो वरुण जी ये कह सकते हैं कि 65 और 70% के बीच में वोट प्रतिशत रहता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी 68-67% के करीब जो है वो मतदान प्रतिशत रह सकता है।
पवन, मेरा सवाल यही था आपसे कि पिछली बार 70.34% मतदान हुआ था, 2014 में ये 71 था, अभी हमारे पास 5 बजे तक का फिगर है 56, एक घंटा जोड़ दें तो 60 प्लस जाएगा और बाद में जो वोटर अंदर है वो भी जाएगा, 65 के आसपास जाता दिख रहा है।
जी जी जी
ये माना जाए कि पिछली बार से कुछ कम रह सकता है या वहां तक टच भी हो सकता है?
जी। देखिए, अभी तक जो आकलन निकल कर आ रहा है, राज्य के निर्वाचन आयोग के अधिकारियों के साथ भी हमने दिन भर में लगातार बातचीत की है, तो यही उम्मीद है कि पिछली बार जो हुआ है वोट प्रतिशत 2019 में उतना इस बार नहीं होता दिख रहा है, उससे 2-3% कम रहता हुआ ये आंकड़ा दिख रहा है, यानी 65 और 67, 66 के करीब ये आकलन जो है वो अभी जो वो निकल कर आ रहा है। और अंतिम जो रिपोर्ट जब मिलेगी तो हम जनता टीवी के दर्शकों को अपडेट करेंगे कि कितना कुल वोट प्रतिशत रहा है। लेकिन अभी एक जो आकलन है वो आकलन यही है कि 65 से 68% के बीच में, यानी 65, 66, 67 तक जाने की एक जो वो उम्मीद जताई जा रही है। जो अभी तक का जो वोटर जो टर्नआउट रहा है, मतलब जो जितना अभी जिस गति से वोट प्रतिशत रहा है उससे एक आकलन है कि ये जो है वो 66, 67 के करीब जा सकता है। लेकिन अभी जो वो एक और आंकड़ा अपडेट हुआ है उसमें जो है वो मैं आपको जानकारी वरुण देना चाहूंगा। जो अभी एक आंकड़ा अपडेट हुआ है उसमें जो जानकारी है वो यही है कि अभी जो वोट प्रतिशत है वो 58% के करीब का एक और आंकड़ा जो है वो निकल कर आ रहा है। लेकिन कुल वोट प्रतिशत के लिए अभी हमें इंतजार करना होगा और आंकलन यही है कि 65 से 68% के करीब जो है वो ये वोट प्रतिशत पहुंच सकता है। लेकिन 2019 के आंकड़े को या फिर 2014 के आंकड़े को नहीं छूता दिख रहा।
चलिए, ये
जी वरुण।
जी बिल्कुल पवन, मैं लौटूंगा आपके पास जब आपके पास और अपडेट आएंगी और आंकड़े आएंगे और फिगर्स आप हमको वहां से बता पाएंगे तो मैं आपके पास लौटूंगा। आप सियासी अखाड़े में जरा राजनीति की ओर लौटते हैं और क्योंकि मतदान संपन्न हो गया है, आप हमारी स्क्रीन पर टैली देख रहे हैं, ये 5 बजे तक के आंकड़े हैं। जैसे ही अपडेट होंगे हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से मतदान की पूरी प्रक्रिया चली है। तस्वीरें आप देख रहे हैं वो दिग्गज जिन्होंने वोट डाला है, जो उम्मीदवार हैं, जो बूथ पर घूमते हुए नजर आए। चलिए, भारतीय जनता पार्टी से पंकज बेनीवाल, डॉक्टर पंकज बेनीवाल हमारे साथ जुड़ गए हैं। आम आदमी पार्टी से राकेश भड़ाना हमारे साथ जुड़ गए हैं। कांग्रेस और इंडियन नेशनल लोकदल के भी मेहमान हमारे साथ जुड़ेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है पंकज जी। कमोबेश ऐसा लग रहा है कि 2019 वाला जो वोटिंग परसेंटेज है वो यहां पर टच नहीं होगा, क्योंकि अभी 55-58% है, फाइनल फिगर आएगा 65-66 तक जा सकता है। पिछली बार 70 से ऊपर था। अगर ये पोलिंग परसेंटेज कुछ कम रहता है तो इसका कोई इंपैक्ट माना जाए?
नमस्कार वरुण भाई, सभी साथियों नमस्कार, सभी दर्शकों मेरा नमस्कार। आज के जो लोकतंत्र का पर्व है, आज बहुत बड़ा दिन है पूरे देश के लिए, Haryana के लिए। लेकिन आज ही के दिन एक अप्रिय घटना भी घटी पूरे Haryana के अंदर। हमारे राकेश दौलताबाद जो एमएलए रहे बादशाहपुर से, आज उनका आकस्मिक निधन हुआ। उसके लिए भी हम आप भगवान से प्रार्थना करते हैं कि इनके आत्मा को शांति मिले और उनके परिवार को इस दुख की घटना से लड़ने की क्षमता मिले। देखिए, जो भारतीय जनता पार्टी का वोटर है वो लगातार मतदान केंद्र तक पहुंचा है। वो चाहे 2014 की बात कर लें आप, चाहे 2019 की बात कर लें या 2024 की बात कर लें, सारे के सारे चुनावों में जो भी भाजपा का मतदाता रहा है, जिसकी भी इच्छा रही कि भारतीय जनता पार्टी को देश के सर्वोपरि पार्टी बनाना है, नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री बनाना है, देश को विकासशील से विकसित की ओर लेके जाना है, वो सारे के सारे मतदान केंद्रों तक पहुंचे हैं और वोट भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में रहा है। क्यों इसका ये भी है, जैसे विपक्ष बहुत बड़ी बड़ी डींगे हाँक रहा था कि हमारे पक्ष में माहौल है, हमारे पक्ष में ये है, तो ऐसा उत्साह विपक्ष की तरफ से मुझे किसी भी मतदान केंद्र में, मेरी आज काफी सारे मतदान केंद्रों पर जाने का सौभाग्य प्राप्त हुआ, लेकिन मैंने कांग्रेस के या इंडिया अलायंस के जितने भी बूथ लगे हुए थे, बूथों पर उनके टेंट लगे हुए थे, सारे मैंने खाली पाने का काम किया। चाहे वो गुड़गांव के क्यों ना हो, चाहे वो फर्रुखनगर के क्यों ना हो, चाहे वो तमाम गांवों के क्यों ना हो, मैंने बहुत सारी जगह पर आज घूमकर देखा कि लेकिन इनके जो इंडिया अलायंस के जितने भी कैंडिडेट खड़े थे, चाहे वो कहीं से भी रहे हों, कहीं से भी हमारे को ये पिक्चर्स नहीं दिखाई दी। लेकिन भारतीय जनता पार्टी के बूथों के ऊपर बहुत सारा उत्साह था, उमंग थी। और नौजवानों से जब मैंने बात की या बुजुर्ग साथियों से मैंने बात की, मैंने सोसाइटी में भी काफी लोगों से बात की कि जो सेक्टर में गुड़गांव में आते हैं, तो उनका कहना था कि हमारे जो बेटा बेटी हैं या हमारे दामाद हैं वो फॉरेन कंट्रीज में रहते हैं, वो विदेशों में रहते हैं। उनका कहना है कि अंतरराष्ट्रीय पटल के ऊपर आज भारत की साख नरेंद्र मोदी जी के कार्यकाल में बहुत अच्छी बढ़ी है और आज हमारे को बहुत ही अच्छी नजरों के साथ हर एक विदेश देश के अंदर आज देखा जा रहा है। तो उनका मानना था या उनका कहना था।
चलिए मैं पंकज भाई आपके पास आऊंगा।
जी
जो फिगर एक बार बता दूं कि अंबाला, भिवानी, महेंद्रगढ़ में सबसे ज्यादा मतदान हुआ है। सिरसा में माफ कीजिएगा सबसे ज्यादा मतदान हुआ है। रोहतक में अच्छी वोटिंग दिखाई दी है, कुरुक्षेत्र में अच्छी वोटिंग दिखाई दी है, करनाल सामान्य रहा है, सोनीपत सामान्य रहा है, गुड़गांव फरीदाबाद में सबसे कम वोटिंग देखने को मिली है। ये एक पैटर्न है जो शहरी मतदाता का कई बार दिखाई देता है। लेकिन मैं एक बार फिर बता दूं, सिरसा में अच्छी वोटिंग हुई है, रोहतक में अच्छी वोटिंग हुई है, अंबाला में अच्छी वोटिंग हुई है, भिवानी, महेंद्रगढ़, करनाल और सोनीपत को हम सामान्य वोटिंग में गिन सकते हैं। हिसार में भी मध्यम वोटिंग हुई है और गुड़गांव फरीदाबाद में सबसे कम वोटिंग हुई है। ये आंकड़े हमारे पास आ रहे हैं, जैसे आंकड़े और अपडेट होंगे हम आपको जानकारी देंगे। मैं लौटूंगा। राकेश भड़ाना, मतदान हो चुका है, अब ये मुझे बताएं कि क्या मूड समझ आया इस मतदान का?
वरुण भाई, मतदान हो चुका है, लोगों ने अपना फैसला जो है वोट के माध्यम से दे चुके हैं। और मुझे लगता है कि आज जिस तरीके से Haryana में मतदान हुआ और भारतीय जनता पार्टी ने पिछले 10 सालों में जो झूठ बोले, जिससे बेरोजगारी बढ़ी या अन्य जितने भी कार्य हुए, उनसे दुखी होकर आज Haryana के लोगों ने इंडिया गठबंधन की तरफ वोट करे। क्योंकि मैं आज खुद सारे फरीदाबाद में घूम रहा था, फरीदाबाद की 9 की 9 लोकसभाओं में मैं 9 की 9 विधानसभाओं में मैं घूमा, तो मुझे लगा कि वहां देखने को मिला कि भारतीय जनता पार्टी की तरफ कोई आकर्षण नहीं था लोगों का, ज्यादातर लोग कांग्रेस की तरफ वोट डाल रहे थे और कांग्रेस की बात कर रहे थे। मैं अगर युवाओं की बात करें Haryana में, जो 25 लाख आज युवा बेरोजगार है, अगर युवाओं से कई लोगों से बात की तो उन्होंने कहा कि भारतीय जनता पार्टी ने, मोदी ने जितने भी वादे किए वो सारे असफल रहे। और फरीदाबाद में एक सबसे बड़ा मुद्दा था स्मार्ट सिटी के नाम का, कि जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी ने फरीदाबाद को स्मार्ट सिटी में कहा कि फरीदाबाद स्मार्ट सिटी में आता है, और फरीदाबाद का बेहाल अगर हम करें तो सबसे ज्यादा अगर 10 के 10 लोकसभाओं की बात करें तो फरीदाबाद में कोई विकास नहीं हुआ और फरीदाबाद में चारों तरफ से अगर फकीराबाद फरीदाबाद को बना दिया, तो इसके लेके आज लोगों में बहुत रोष था कि भारतीय जनता पार्टी ने जितने भी वादे किए वो सब फेल हुए, वो झूठे वादे थे।
ठीक,
तो आज फरीदाबाद की मैं बात करूं तो फरीदाबाद एक तरफा इंडिया गठबंधन की जीत है।
चलिए कमल हांडा जुड़ गए कांग्रेस से। कमल जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। कुछ फीडबैक आपको मिला होगा, किस तरह का पैटर्न देखने को मिला है चुनाव में? ये जो मतदान है, क्या ये वाकई बदलाव वाला मतदान है या फिर ये जो मतदान है ये रिपीट करवाने वाला मतदान है? कैसा आपने देखा आज का चुनाव?
वरुण जी आपको नमस्कार, प्रवक्ताओं को नमस्कार और आपका चैनल देखने वालों को भी नमस्कार।
जी
जो जितना ज्यादा कमजोर होता है उतना ज्यादा जोर से चिल्लाता है, जैसे पंकज बेनीवाल जी चिल्ला रहे थे। पहली बात तो ये। दूसरी बात मैं एक और कहना चाहूंगी, वोट मांगते हैं जो राम जी के नारों से, वोट मांगते हैं जो राम जी के नारों से, अब की बचे रहना आगे चाटुकारों से, अब की बचे रहना आगे चाटुकारों से।
मैं तो हांडा जी चिल्लाया चिल्लाया ही नहीं, मैंने तो बड़े प्यार से बात रखी, मैंने तो शोक संदेश तक दिया। मतलब कुछ भी बोलेंगे कमल हांडा जी आप, कुछ भी।
कहाँ सुरक्षित बहन बेटियां, कहाँ सुरक्षित बेटे हैं? बेटे भी सुरक्षित नहीं रहे, नशे के वो हो गए, शिकार हो गए। कहाँ सुरक्षित बहन बेटियां, कहाँ सुरक्षित बेटे हैं?
स्वाति मालीवाल पे जरूर बोलना है, स्वाति मालीवाल पे जरूर बोलना है, अपनी
नफरत की आवाजें आती संसद की दीवारों से। तो
एक
प्रतिक्रिया कमल
बाद में
भाई बात बताएं,
आपको बोलना है स्वाति
शांति
एक मिनट एक मिनट पंकज भाई आप सुनिए, एक मिनट पंकज भाई आप, कमल जी आप, अब वोटिंग हो गई है, अभी आरोप प्रत्यारोप छोड़िए, मेरा सीधा सवाल था चुनाव में क्या मूड देखा आपने पब्लिक का?
मालीवाल पे, वही मैं कह रहा हूँ।
अब इस आरोप प्रत्यारोप का फायदा नहीं है, ईवीएम में कैद हो गया भाई, मुझे मूड बताइए पब्लिक का, कांग्रेस के पास फीडबैक क्या है?
सर मैं बता रही हूँ, उन्होंने पंकज बेनीवाल जी ने बहुत कुछ बोला, विश्वास की बात की, विश्वास नहीं विश्वासघात किया है, साख की बात उन्होंने कर दी। ये बात तो उनको भी पता होगी कि वोट कैद हो गए हैं, लेकिन फिर भी उन्होंने वो बोलने से बाज नहीं आते क्योंकि वो उनके पेरोल पे भाजपा के। तो मैं जरा मुझे वोट प्रतिशत जो कम है, फिर मैं उनको उनकी बातों का जवाब भी दूं, मुझे देने दीजिएगा आप अरुण जी। वोट प्रतिशत कम होना ये सत्ता परिवर्तन का जो है, आपको बता दूं, उसका संकेत है। ये जनता बहुत उदासीन हो चुकी है, बहुत दुखी हो चुकी है, क्योंकि कोई ऐसा वर्ग नहीं Haryana में जिसको इन्होंने ठगा नहीं, जिसको पीटा नहीं। वो हमारी बहन बहन बेटियां हो, चाहे हमारा युवा हो, चाहे सरकारी कर्मचारी हो, डॉक्टर, ड्राइवर, कोई ऐसा वर्ग नहीं जिसको इन्होंने छोड़ा नहीं। और साख की बात एक और बता दूं मैं, ये कहते हैं प्रधानमंत्री ने बड़ी साख बढ़ाई है। वाकई में आपको याद दिलाना चाहूंगी, नुपुर शर्मा ने प्रॉफिट मोहम्मद के खिलाफ बयान दिया था, छोटे छोटे अरब कंट्रीज ने हमारा इंडियन मेड सामान सड़क पर फेंकता था।
आप कहां चले जा रही हैं? प्लीज प्लीज रुक जाइए, प्लीज। नहीं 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 नहीं, आप जो सबसे कंट्रोवर्शियल मुद्दे हैं उनको कैसे उठाएंगी यहां पे? जो मोस्ट कंट्रोवर्शियल थिंग है उसको आप यहां उठा रही है, बताइए आप।
अरे सर तो मुझे वो
कमल हांडा जी, रटी
मैं आपको अलाउ नहीं कर
अरे
मत बोलो,
सकता।
आज
कमल जी प्लीज
आज तो जनता की बातें कर लो।
नहीं, एक चीज और सुनिए, एक तो बात ये बताइए, अब दूसरी भी बता रही हूँ मैं अभी, वो भी सुनिए।
जनता ने ईवीएम में सबका भाग्य बंद करवा दिया है।
पीएम लिंक मास रेपिस्ट रमन्ना, ये अखबारों में छपे भी देशों के, ये जो साख की बात करते हैं, मैं उसका जवाब दे रही हूँ मैं। और पीएम का जो आपका वो था जनता चोरी का, बाकी मैंने बता दिया सर आपको, सबसे पहले वही बताया मैंने, क्योंकि मैं बिना शेरो शायरी के शुरू नहीं करती या कुछ लाइंस के साथ।
मेरे सवाल का जवाब दे दीजिए आप प्लीज। नहीं, आप शेरो शायरी करिए, बहुत अच्छी बात है, शेरो शायरी करिए। मैंने आपको ये बस इतना पूछा, 10 लोकसभा सीटें पर कांग्रेस को कैसा फीडबैक मिला?
हमें अच्छा फीडबैक मिला है, हमारे भाई, हमारे गठबंधन के भाई हैं, उन्होंने बताया कि जहां जा रहे हैं कांग्रेस की बात हो रही है, भाजपा के जो स्टॉल भी लगे हुए हैं ना बूथ सब के बाहर बाहर, वहां पर लोग बहुत कम खड़े हैं, सब कांग्रेस के पास ही खड़े हैं और कोई दूसरा दल भी नजर नहीं आ रहा है।
Thank you. बेहतर,
एक जगह थोड़ी सी और चाबी मुझे जरूर नजर आई, बाकी कहीं कुछ नजर नहीं आया।
चलिए, that's what I ask, मतलब यही मैंने स्पेसिफिकली पूछा था। प्लीज रजवंत डहीनवाल, आपका स्वागत है।
हाँ बताया।
मुझे बताएं कि कैसा फीडबैक मिल रहा है इंडियन नेशनल लोकदल के लिए? बातें हो रही है भाई, किसकी टेबल पे कौन था, किसकी पर्चियां ज्यादा बट गई, किसके यहाँ लोग ज्यादा आ गए, किसकी कुर्सियां उठ गई, कौन 3 बजे ही घर चला गया, आपके पास क्या जानकारी है?
काम था वोट डालने का और वो मशीन में बंद हो चुके हैं। अब ये कह दे कि हमारी 10 की 10 आ गई और अब ये कह दे कि हमारी 400 पार आ गई, ऐसा कुछ नहीं है। 4 तारीख को पता लगेगा, अगर रियलिटी तो है ये। अब ये कितने ही कयास लगाए जाए तो जी हमारी तो 400 पार है, हमारी 10 की 10 है। हकीकत है कि जनता ने वोट जो दिया है वो बहुत सोच समझ के वोट दिया है। हाँ, ये चीज मैं मानता हूँ कि भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ जो गुस्सा था वो गुस्सा बिल्कुल बरकरार रहा है। और जहां पर भी जनता ने इस बार एक चीज नया ट्रेंड चलाया था कि जहां पर भी बीजेपी को जो कैंडिडेट हरा रहा है उसको वोट देने का काम किया है। वरुण जी, ये आपसे छुपा हुआ नहीं है और मैं भी कभी भी आपने देखा होगा कि मैं कभी ऐसी बात नहीं करता कि बोला एक तरफा हवा है, ऐसा हवा नहीं है कुछ भी।
देखिए रजवंत भाई, मैं पूरी 10 की 10 लोकसभा सीटें घूम के आया, ठीक ठाक पसीना बहा के आया हूं, ठीक है।
जी जी
मुझे ये बताइए, आज वोटिंग के समय कुछ लोगों ने ऐसा कहा, कुछ लोगों ने कहा रिवर्स पोलराइजेशन हो गया। मैं उसकी डेप्थ में नहीं जाना चाहता। Haryana में ऐसी चीजें होती है क्या?
नहीं, ऐसा कुछ भी, देखो जनता का मूड है ना तो ही वोट पोलराइज कर सकते हैं।
हम्म हम्म
अगर जनता जो सोच चुकी है, जनता ने एक माइंड में सेट कर लिया कि मेरे को ऐनक के निशान पे वोट लगाना है, तो वो उसी पर लगाएगी, कोई कितना ही उसको पोलराइज करने का प्रयास करे वो नहीं होगा।
हम्म
अगर किसी ने भारतीय जनता पार्टी के वोट के बारे में सोच रखा है तो वो बीजेपी की ही वोट देने का, उसको कोई नहीं हटा सकता। वो 20% वोट है जिनको ये कह सकते हैं वो हवा का रुख देखकर आ सकते हैं, इधर उधर हो सकते हैं।
हम्म हम्म
वो जब वोट पड़ने लगती है तो वो उनके साथ हो जाती है। कई बार दिमाग में लोगों को ये रहता है कि हम हार के पाले में क्यों बैठे, उन चीजों की मैं जरूर कह सकता हूँ।
हम्म।
लेकिन ये चीज मैं आपको बताना चाहूंगा कि 2019 में जो इंडियन नेशनल दल के साथ जो हुआ था,
चलिए रजवंत भाई, एक मिनट रोक रहा हूं, मुझे बड़ी इंपॉर्टेंट जानकारी जो है वो देनी है। ये बड़ी खबर है, अगर ये ब्रेकिंग में फ्लैश हो जाए तब तक मैं वैसे बता देता हूं कि क्योंकि मतदान का समय खत्म हो गया, जो लोग भीतर है मतदान डाल सकते हैं। 60% मतदान का फिगर हमारे पास आ गया है, लगभग 60% मतदान जो है उसकी जानकारी आ चुकी है। अंबाला में 62% से ऊपर हुआ है, सिरसा में 63% हुआ है, कुरुक्षेत्र में 62% हुआ है, भिवानी महेंद्रगढ़ में लगभग 61% हुआ है, रोहतक में 60% हुआ है और सबसे कम फरीदाबाद में 55%, 55.5% मतदान फरीदाबाद में हुआ है। हिसार में 59, गुरुग्राम में 57 और करनाल में 59% मतदान हुआ है। करनाल उपचुनाव की बात करें तो वहां 55% मतदान हुआ है, यानी फरीदाबाद और करनाल उपचुनाव में सबसे कम वोटिंग हुई है। सबसे ज्यादा वोटिंग वाले क्षेत्र हैं सिरसा और अंबाला और कुरुक्षेत्र, इन तीन में सबसे ज्यादा वोटिंग हुई है, बाकी मध्यम और कुछ कम है। तो एक और फिगर आ गया है, 60 पर पहुंच गया है। लेकिन अब अंदर कितने लोग वोट डालेंगे, फाइनल आंकड़ा कब तक आएगा, लेकिन फिर भी मुझे ऐसा नहीं लग रहा कि पिछली बार जो 70% का आंकड़ा था 70.34, वहां तक ये फिगर पहुंचेगा ऐसा लगता नहीं है। 65-66 तक जा सकता है। और अगर 4% पोलिंग कम है तो इसके मायने क्या है पंकज बेनीवाल? कम पोलिंग, क्या इसका मतलब यह है कि लोगों, हाँ रजवंत बोलिए।
मैं अपनी बात पूरी कर दूं, मैं अपनी बात पूरी कर दूं वरुण जी, मैं चीज कह रहा था कि आमतौर पर भारतीय जनता पार्टी यही कहती थी कि हमारे जनता हमारे साथ है, जनता हमारे पक्ष में है।
करिए
ये वोटिंग परसेंटेज से ही पता लग रहा है। कई बार क्या है कि जनता को जब 10 साल की जो सरकार है अगर उसने कुछ अच्छा काम किया होता हो तो निश्चित तौर पर बम्पर वोटिंग होती है, लेकिन यहाँ पर अगर वोट पोलिंग कम हो रही है तो निश्चित तौर पर यह मान सकते हैं कि वो कहीं ना कहीं सरकार के खिलाफ जा रही है।
रजवंत भाई, ये 4-5% जो पोलिंग कम है, ये गर्मी का भी तो असर हो सकता है।
और यही जी
पहले तो 12 मई को वोटिंग हो गई थी, अब 25 मई को हो रही है।
नहीं, गर्मी का क्या गर्मी का असर सिरसा में, अंबाला में, कुरुक्षेत्र में नहीं है? आप ये भी तो चीज देखिए ना कि वहां पर चेहरे देखिए।
अरे तो फाइनल फिगर तो आने दीजिए।
नहीं आगे मैं वो चीज मानो, अगर कुरुक्षेत्र कुरुक्षेत्र की परसेंटेज और बढ़ेगी तो ये भी मैं मानता हूं कि वहां पर गुड़गांव की भी बढ़ेगी। जिस प्रकार से मैं अभी यही देख रहा था कि गुड़गांव के और बादशाहपुर में आमतौर पर बम्पर पोलिंग होती थी, लेकिन इस बार वहां पर पोलिंग नहीं हुई। तो इसका मतलब यही है कि सरकार को जो वोट डालने वाले लोग थे, हम ये वरुण जी दत्ते की मैं अपनी बात करता हूँ, सिर्फ और सिर्फ ये मान सकते हैं कि वोट डालने के लिए हमेशा गरीब और मध्यम वर्गीय परिवार ही जाते हैं।
ठीक है,
जो पूंजीपति हैं उन्होंने कहीं ना कहीं ये साइड लाइन किया है कि वोट डालने में हमारा कोई फायदा नहीं है, या ये कह सकते हैं कि जो लास्ट टाइम बीजेपी के वोटर थे उन्होंने कहीं ना कहीं बाइकाट किया है एक तरह से चुनाव का।
ठीक। अब ये तो 4 तारीख को पता लगेगा ना किसका वोटर नहीं निकला। पंकज बेनीवाल, अगर एवरेज मान लीजिए 5% पोलिंग कम है, तो क्या इसका मतलब यह है कि सरकार के प्रति उदासीनता है? क्या इसका मतलब यह है कि बीजेपी का वोटर नहीं निकला है?
वरुण भाई, साफ साफ है कि भारतीय जनता पार्टी का वोटर निकला है। अगर जो विपक्ष बात कह रहा है, अगर विपक्ष के प्रति, चलो इन्होंने कहा कि भाजपा के प्रति उदासीनता है, इनके प्रति उत्साह दिखा क्या कहीं पे?
हाँ,
अगर इनके प्रति उत्साह होता तो बम्पर वोटिंग होनी चाहिए थी। मैं तो कहता हूं कि भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में हुआ है। अगर ये वोट परसेंटेज 80% चला जाता तो मैं मान सकता था कि हो सकता है कुछ गड़बड़ हो गई होगी, लेकिन जितना वोट परसेंटेज अब हुआ है इससे साफ नजर आता है कि 11 के 11 कमल, 10 लोकसभा के और एक जो हमारा विधानसभा का जो उपचुनाव रहा, हम 11 के 11 कमल खिलाने में Haryana की जनता कामयाब रहेगी।
बेनीवाल जी, क्या वजह रही कि लोग आपको वोट नहीं कर पाए सरकार के खिलाफ?
तो इनके प्रति उदासीनता है, इंडिया अलायंस के प्रति उदासीनता है, जेजेपी के प्रति उदासीनता है, इनेलो के प्रति उदासीनता है, इसलिए इनके जो वोटर्स हैं वो नहीं निकले।
यह इसका मतलब जनता को आपकी कल्याणकारी योजनाएं भी पसंद नहीं आई।
उनको पता था कि ये जीतने तो है नहीं।
हाँ, 60 के 60% तुम्हारे ही गए मेरे भाई, ऐसे कैसी बात कह सकते हो आप?
अभी मेरे भाई राकेश भड़ाना कह रहे थे कि फरीदाबाद में ऐसा हो गया, मैं तो जा रहा था कांग्रेस। अरे भैया, आप अपने नेता महेंद्र प्रताप की जुबान समझ में आई क्या? जुबानी जो जंग उन्होंने लड़ी थी, मां बहनों को गालियां दी थी, वो सही समझ में नहीं आया, सुना नहीं होगा। तो मैं फरीदाबाद भी घूम के आया था, आज तो नहीं, 3-4 दिन पहले। तो फरीदाबाद के लोग कह रहे थे कि ऐसे व्यभिचारी को, मां बहन की गालियां देने वाले लोगों को हम वोट नहीं देंगे।
अच्छा, छोड़िए छोड़िए छोड़िए, उस विषय पर मत जाइए।
तो आप लोगों को समझना चाहिए कि किस तरीके के लोगों का आप बढ़ावा दे रहे हैं।
अच्छा रुक जाइए, मैं प्लीज प्लीज एक बार रुक जाइए, उस पर मत जाइए पंकज भाई।
क्या राकेश भड़ाना उसकी बात का समर्थन करते हैं क्या, जो उसने कहा था महेंद्र प्रताप सिंह ने जो मां बहन की गालियां दी थी, जो को यूं कहा था कि मेरा तकिया कलाम है, क्या राकेश भड़ाना उसको ठीक मानते हैं क्या?
पंकज भाई प्लीज अब एक्सप्लेन मत करिए, वो सबने सुन लिया ना सोशल मीडिया पे, मत जाइए प्लीज।
मैं उस बात में नहीं जाना चाहता। मैं तो कह रहा हूं कि अभी जो ईवीएम में भाग्य बंद हुआ है वो भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में खुलेगा।
मैं कमल जी को भी रोक रहा था, ऐसी कोई बात मत करिए, आप भी मत करिए प्लीज। कोई ऐसा कंट्रोवर्शियल जो बात है उसको मत छेड़िए। मैं फिर वही कह रहा हूं, वोटिंग हो चुकी है अब वोटिंग हो गई है,
हाँ, नहीं, मैंने तो सिर्फ इनकी बात का जवाब दिया वरुण भाई, नहीं तो मैं तो कह रहा हूं कि जो आज भाग्य बंद हो चुका ईवीएम में, वो 4 जून को Haryana के अंदर बीजेपी के पक्ष में खुलेगा।
ठीक है। चलिए राकेश भड़ाना, अगले 1 घंटे में फाइनल फिगर आएगा और कंपाइल होने के बाद उससे भी जो एडवांस फिगर होता है वो शायद कल या परसों तक आएगा। अगर 4% 5% की पोलिंग कम है तो ये कैसे मान लिया जाए कि वो जो पोलिंग कम है वो बीजेपी के ही खिलाफ गई है?
देखिए वरुण भाई, आज पूरा Haryana में भारतीय जनता पार्टी के जो कैंडिडेट थे, आप देखें किसी गांव में उनको घुसने नहीं दिया। वो जाते थे काले झंडे दिखा दिए जाते थे। इनके पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी जब वहां प्रचार कर रहे थे तो उनको काले झंडे दिखा दिए जाते थे। तो आज पूरे प्रदेश में जो माहौल था वो भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ था। 10 की 10 लोकसभाओं में कोई एक ऐसा कैंडिडेट इनका नहीं था जिसको लोगों ने गांव के बाहर खड़े होकर उन्हें बाहर नहीं कर दिया गया हो। कोई ऐसा कैंडिडेट बताओ जिसके खिलाफ लोगों ने काले झंडे ना दिखाए हो। तो इससे पता चलता है कि भारतीय जनता पार्टी के जो ये कह रहे हैं, पंकज जी कह रहे हैं कि हमारे जो वोटर थे वो आगे डाल गए, पर मुझे लगता है कि इनके जो वोटर, शहरी जो वोटर ये कहते हैं कि हमारा शहरी वोटर है, आज आप फरीदाबाद में देख ले, अन्य जिलों में देख ले, सबसे ज्यादा अगर कहीं वोटिंग कम हुई है तो वो शहर में हुई है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी को इनका वोटर ही जान चुका था कि झूठी बातें करते हैं, जो इन्होंने वादे किए वो पूरे हुए नहीं आज तक। तो मैं ये कहना चाहता हूं कि आज जो कम वोटिंग हुई है, भारतीय जनता पार्टी के जो कारनामे पिछले 10 वर्षों में रहे, इसकी वजह से आज कम Haryana में वोटिंग हुई। परंतु जो विपक्ष जैसे इंडिया गठबंधन था या अन्य दल जो थे, उनके जो वोटर थे वो आए। क्योंकि आज एक बात और पंकज भाई मैं बताना वरुण भाई बताना चाहता हूँ, एक सेकंड और मैं बता रहा हूँ कैसे
ये आइडेंटिफाई कैसे हुआ राकेश भाई?
महेंद्र प्रताप के बारे में बोलेंगे राकेश भड़ाना मेरे भाई, आप महेंद्र प्रताप की बात को स्पष्ट करते हैं क्या?
हुआ। आज अगर Haryana में अगर हम बात करें तो Haryana में सबसे बड़ा अगर कोई गठबंधन है तो वो आम आदमी पार्टी का गठबंधन है।
मैं तो आपसे सीधा सीधा पूछ रहा हूं, क्या आप समर्थन करते हैं महेंद्र प्रताप की बात का?
और पूरे 10 की 10 लोकसभाओं में जितने भी, नहीं मैं किसी को उसका समर्थन नहीं करता, मैं नहीं करता।
महेंद्र प्रताप ने जो गालियां बोली, बोला तकिया कलाम है, क्या उनकी बात का समर्थन करते हैं?
देखिए जो उनके, मैं ऐसी बातों का ना हमारी पार्टी,
सर प्लीज मत जाइए कंट्रोवर्शियल बातों में, रिक्वेस्ट कर रहा हूं मैं, प्लीज।
मैं इस बात का समर्थन नहीं करता, ना हमारी पार्टी इस बात का समर्थन करती है।
हाँ,
कोई बहन बेटी को कोई गाली देता है या किसी के मुंह से कुछ निकलता, इसका समर्थन पंकज भाई हम बिल्कुल भी नहीं करते, चाहे उस गठबंधन में है भी या उस गठबंधन में नहीं भी होते तब भी नहीं करते।
नहीं करते हैं तो फिर वोट क्यों मांग रहे थे उसके लिए?
परंतु मैं पंकज भाई ये कहना चाह रहा हूं कि आज Haryana में अगर सबसे मजबूत संगठन अगर किसी का है तो वो आम आदमी पार्टी का।
वोट क्यों मांग रहे थे? फिर आप लोग उसके साथ कंधे से कंधा मिलाकर कैसे खड़े थे? कंधे से कंधा मिलाकर क्यों खड़े थे ऐसे गंदे इंसान के साथ जिसकी बोली अच्छी नहीं, जो माँ बहन को गालियां दे रहा था, उससे आप अपना समर्थन भी नहीं रख सकते, फिर आपने उसका समर्थन क्यों किया?
और आम आदमी पार्टी के संगठन से आप देखें कि पिछले आज पूरे दिन सबसे ज्यादा अगर लोग खड़े हुए थे तो आम आदमी पार्टी के लोग बूथ से बाहर खड़े हुए थे
अगर आपको उसकी भाषा शैली पसंद नहीं, वो आदमी अच्छा नहीं, वो आदमी पसंद नहीं था,
अच्छा रुक
और
तो फिर आप लोगों ने
जाइए प्लीज प्लीज,
करवा के ला रहे थे।
उसके प्रति क्यों आपने काम किया?
ऐसे नहीं, ऐसे आनंद नहीं आ रहा। देखिए
कार्यकर्ता, बीजेपी नेता
क्यों आप साथ साथ घूमे?
अब चुनाव, क्योंकि अब चुनाव खत्म हो गया ना, अब लड़ने का आनंद नहीं है, अब
आज इस धूप में निकलना नहीं और देखा नहीं गया।
नहीं, लड़ नहीं रहे, लड़ नहीं रहे।
है विश्लेषण का आनंद, अब विश्लेषण का आनंद है। मुझे विश्लेषण कर लेने दीजिए प्लीज।
मतलब ऐसे लड़ने का आनंद था वरुण जी?
नहीं नहीं, मैं तो फिर भी अपनी डिबेट में नहीं चाहता था कि कोई लड़े। कमल हांडा जी
नहीं, आपने कहा कि अभी लड़ने में कोई आनंद नहीं है, तो मैंने कहा पहले लड़ने में, अरे बात तो सुन लीजिए, मैं पहले बात तो पूरी सुन लीजिए।
नहीं नहीं, अब तो लड़ने में बिल्कुल आनंद नहीं है भाई, जिनको पहले आता हो ठीक है। हाँ हाँ
मैंने कहा इसका मतलब पहले लड़ने में आनंद था, आपने कहा अब लड़ने में आनंद नहीं है।
हाँ, अब बिल्कुल नहीं, मतलब अब थक चुके हैं, अब कुल मिला के बात है कि थक गए अब।
वरुण भाई जो है बहुत शांत प्रिय अपने डिबेट चलाना चाहते हैं, मैंने
मैं बताना चाहती हूँ, हाँ जी,
जी
बहुत बार बाइक साथ डिबेट की है।
ये खुद को तसल्ली दे रहे हैं इस टाइम पे भाजपा के जो प्रवक्ता हैं, क्योंकि इनका तो झूठ ही झूठ बोलना है। ये सबसे बड़ा सच है कि भाजपा का कोई भी प्रवक्ता हो, चाहे वो सब झूठ ही झूठ बोलेंगे, कोई सच की इनके उम्मीद हम नहीं करते ना, हमें पता ये झूठ ही बोलेंगे। क्योंकि ये पहलवान बेटियों की, फिर आप कह देंगे मैं मुद्दों पर चली गई, पहलवान बेटियों को इन्होंने रौंदा, मणिपुर चलाया इसने।
स्वाति मालीवाल पे बोल दो एक बार स्वाति मालीवाल पे बोल दो मेरी बहन।
स्वाति में वो आपकी साजिश है, आपकी भी आपकी साजिश है, आपकी साजिश है, आपकी साजिश है, आपकी साजिश है।
अरे कमल हांडा जी, स्वाति मालीवाल वो है जिसने पहलवान बेटियों के लिए काम किया था। आज आप स्वाति मालीवाल के साथ नहीं खड़े। अरे राजनीति करेंगे क्या हर बात के ऊपर? हर बात के ऊपर राजनीति राजनीति राजनीति।
पहलवान बेटियों पर बात क्यों नहीं करते?
अरे बात करनी है तो सबके साथ कीजिएगा, स्वाति मालीवाल के साथ भी खड़े रहिएगा।
अच्छा चलिए रुकिए, मेरे सवाल पर आते हैं, प्लीज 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 प्लीज।
सबके बीच में मत बोलिए पंकज जी, बीमारी है क्या आप लोगों को भाजपा को
चलिए
नहीं नहीं, बीमारी आपको है,
बीच में अकेला डालने की जब कोई प्रवक्ता दूसरा बोल रहा हो,
इलेक्शन असेसमेंट पे आते हैं प्लीज।
मैं कह रहा हूं कि स्वाति मालीवाल पे बोल के दिखाएं।
चलिए एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट। चलिए मैं कहता हूं गुरुग्राम और फरीदाबाद में कम वोटिंग हुई है, बीजेपी को नुकसान होगा।
इनसे सच सुना नहीं जाता, सच कड़वा होता है।
तो जहां ज्यादा वोटिंग हुई है क्या वहां बीजेपी को फायदा होगा? कुरुक्षेत्र में, सिरसा में, अंबाला में।
बिल्कुल नहीं होगा, बिल्कुल नहीं होगा। बंटो कटारिया जी ने काम क्या किया, किस मुंह से वोट मांगेंगी वो, मुझे ये बता दें। और वैसे भी इनके 10 में से 6 दहाके हैं जी।
अब तो मांग ली वोट, अब तो छोड़िए, अब तो वोट मांग ली, अब किस मुंह से मांगेंगी?
अब तो अगली बात पे आ जाओ।
नहीं, अब तो मांग ली वोट, आप सबने वोट मांग ली।
<laughs> किस मुंह? अच्छा ठीक है, चलिए आपकी बात ठीक है। लोग किस बात पर उनको वोट देंगे, ये बात तो कह सकती हूँ मैं।
हाँ, ये तो अपने तरीके से कन्विंस करना होता है, जिसने कर दिया कर दिया।
किस बात पर, हाँ किस बात पर वो उनको वोट मिलेंगे? कोई काम उन्होंने नहीं किया, ना घर से बाहर निकली, सिर्फ जस्ट कि भाई because she is the wife of ex MP mister Ratan Lal Kataria, उसके बेस पर तो उनको वोट नहीं मिल सकता ना। बाकी जहां ज्यादा मिले हैं वहां, मैं तो वही बता रही हूँ, कहीं अगर ज्यादा या कम हुए हैं ये परिवर्तन का संकेत है, आप मान लीजिए इस बात को।
ज्यादा परिवर्तन का संकेत है या कम वोट मिलना परिवर्तन का संकेत है? ऐसे थोड़ी ना कि सारा ही क्लियर कीजिए।
मैंने कहा जहां कम है, नहीं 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 नहीं, क्यों क्यों अरुण जी, जहां कम है वहां भाजपा के नहीं निकले, जहां ज्यादा वहां हमारे बहुत निकले हैं।
वाह, चलिए बहुत अच्छा। रजवंत भाई, नहीं प्लीज प्लीज आता हूँ।
दोनों तरफ।
रजवंत भाई, जैसे आपने मुझसे कहा कि सिरसा और अंबाला में क्या गर्मी नहीं थी, तो फिर वहां का इक्वेशन क्या माना जाए? रजवंत सुन पा रहे मुझे? चलिए रजवंत तक आवाज नहीं जा रही है, जैसे जुड़ेंगे उनसे प्रश्न पूछूंगा। पंकज, चिंता है थोड़ी सी कि यार ये वोट कैसे कम हो गया, ये हमारा वोटर नहीं निकला क्या, शहरी वोटर नहीं निकला क्या? भाई जो पैटर्न फरीदाबाद गुड़गांव में था वो पूरे Haryana में था क्या?
वरुण भाई, मेरी आवाज आ रही है?
नहीं,
एक मिनट भाई, जुड़ गए हैं। रजवंत भाई, आवाज आ रही है आपकी? मेरा सवाल सुन लिया था आपने?
जी, मैंने सवाल सुन लिया था। वरुण भाई, मैं एक चीज बताना चाह रहा था कि अगर कहीं बम्पर वोटिंग हो रही है तो मैं ये मान सकता हूँ कि वहां की जनता ने हो सकता है कि वहां के उम्मीदवार को देख के या सरकार की कार्यप्रणाली से खुश होकर अगर वोट दे दिया हो। या दूसरी चीज ये आती है कि अगर कुरुक्षेत्र की या अगर सिरसा की बात करें तो ये भी हो सकता है कि जिस प्रकार से इंडियन नेशनल दल के जो उम्मीदवार हैं उनको नया नया वोटर और नया जोश और नया उम्मीदवार मिलने से उनको भी खुशी हो और वो उसके चक्कर में वोट कर गए हो, ये चीजें मान सकते हैं। जरूरी नहीं है कि अगर बम्पर वोट हुई हो तो सरकार के ही पक्ष में गई हो, हो सकता है वहां के उम्मीदवार को भी वो देखकर वोट डाल रहे हो।
ठीक
और अगर कम वोट हुई है तो वहां पर यह चीज जरूर मान सकते हैं कि सरकार की जो कल्याणकारी योजनाएं थी या सरकार से वो खुश नहीं थे तो उन्होंने ना तो सरकार के पक्ष में वोट किया, इसलिए वो अपने घर पे बैठ गए, उनको ये मान सकते हैं। और दूसरी पार्टी को शायद उन्होंने अपनाने का प्रयास नहीं किया। तो इस चीज का ये तो अंदाजा सहज लगाया जा सकता है।
ठीक है,
ये नहीं है कि बम्पर वोटिंग हुई है तो वो हमारी कम हुई हो तो वो उनकी, ऐसा नहीं हो सकता। हर जगह के अलग अलग आकलन करना जरूरी है।
सब कुछ 4 जून को पता लगेगा। अंततः सच्चाई ये है। मैं सबके पास आऊंगा, एक मिनट पंकज भाई आपके पास आऊंगा।
भाई मैं डिबेट जरूर करता हूँ।
राकेश भड़ाना जी, क्योंकि आप जिस सीट पर चुनाव लड़ रहे थे वहां बाइपोलर जैसा नहीं था, ट्रायंगुलर भी कह लीजिए, मल्टी कॉर्नर फाइट भी थी, तो क्या कुरुक्षेत्र आपके लिए गेटवे ऑफ Haryana बन पाएगा?
वरुण भाई, कुरुक्षेत्र में हमारी एक तरफा जीत है, क्योंकि वहां के लोग समझ चुके हैं, क्योंकि अभय चौटाला जी वहां आए तो सबको मालूम था इस बात के लिए कि वो बीजेपी ने वहां भेजे हैं, भारतीय जनता पार्टी का प्लांटेड था वो सारा मामला, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी आम आदमी पार्टी के गठबंधन से और सुशील गुप्ता जी से इतना घबरा गई थी कि उन्हें कैंडिडेट तक नहीं मिल रहे थे, तो उन्होंने सोचा कि पहले जो हमारी बी टीम का काम करती है इंडियन नेशनल लोकदल, तो उनसे अभय चौटाला जी को भेज दिया गया। फिर उसके बाद फिर बहुत टाइम बाद जब उन्हें लगा कि जब कोई कैंडिडेट उनके सामने टिक नहीं पा रहा है आम आदमी पार्टी के सामने, सुशील गुप्ता जी के सामने, तो फिर उन्होंने जिस कोयला घोटाले में जिसका नाम था, जिसे मुकदमा जिसपे दर्ज हो गए, उनको लेके भारतीय जनता पार्टी आ गई। और प्रधानमंत्री जी ने खुद अपने मुंह से ये कहा था कि नवीन जिंदल का नहीं, मैं बोलता, मैं उसी बात पे आ रहा हूँ, मैं उसी बात पे वरुण भाई आ रहा हूँ।
ये पुरानी बातें हो गई राकेश भाई, मैं फिर वही कह रहा हूं।
तो वो उसे लेके आए, तो वहां पे भी लोगों को पता था कि नवीन जिंदल का कुछ बचा नहीं और आम आदमी पार्टी इंडिया गठबंधन वहां भारी मतों से जीतेगी। और जिस तरीके से आज वहां वोटिंग हुई है और जिस तरीके से पिछले काफी समय से मैं वहां था भी, होके भी आया वहां पे, तो गांव गांव ढानी ढानी एक ही बात चल रही थी कि इंडिया गठबंधन यहाँ जीतेगा।
कि SYL का पानी कब दोगे, ये बात चल रही थी कि Punjab से SYL का पानी कब आएगा।
ठीक है, चलिए मैं लौटूंगा, सियासी अखाड़ा जारी है, तब तक उम्मीद करेंगे कुछ और हमारे पास फिगर्स आ जाएं तो हम और चर्चा को आगे बढ़ा पाए। मैं आपको बता दूं कि मतदान खत्म हो गया है, लेकिन अब इंतजार है उन आंकड़ों का, और जो आंकड़े छन कर आ रहे हैं वो बता रहे हैं कि 6 बजे तक 60% मतदान की खबर है। अब यह आंकड़ा कितना ऊपर जाता है ये देखना होगा, लेकिन ये हर लिहाज से पिछली बार से कम है। अंबाला में लगभग 63% मतदान हुआ है, ये तस्वीर, ये आपको आंकड़ा दिखा रहे हैं। कुरुक्षेत्र लगभग बराबर रहा 62% मतदान के साथ। फरीदाबाद शहरी इलाका, हालांकि कुछ ग्रामीण क्षेत्र भी लगता है, सबसे कम मतदान फरीदाबाद में देखने को मिला है। भिवानी महेंद्रगढ़ में 60% मतदान हुआ है।
करनाल उपचुनाव के लिए लगभग 55% मतदान हुआ है। मुख्यमंत्री नायब सैनी वहां से चुनाव लड़ रहे हैं। प्रदेश में 6 बजे तक करीब 60% मतदान हुआ है। फाइनल फिगर 62, 63, 64, 65 कहां तक जाता है ये देखना है, लेकिन यकीनन ये पिछली बार के 70% के आंकड़े से कम ही नजर आ रहा है। आपको बता दें ये 70% के आंकड़े से कम नजर आ रहा है। हमारे राइट साइड में एक टैली चल रही है, हालांकि इसमें 5 बजे तक के आंकड़े, 6 बजे तक के आंकड़े इसमें थोड़ी देर में आपके सामने दिखने शुरू हो जाएंगे, लेकिन फिलहाल जो ये मतदान का फिगर है वो आप अपने टीवी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। प्रदेश में शाम 6 बजे तक करीब 60% मतदान हो चुका है। अंबाला सबसे आगे रहा मतदान करने में। और चलिए वापस चर्चा में लौटते हैं। पंकज बेनीवाल, कमल हांडा हमारे साथ बने हुए हैं। इसके अलावा दीप कमल सहारन, जननायक जनता पार्टी के प्रवक्ता, वो हमारे साथ जुड़ गए हैं। दीप कमल, आपका भी स्वागत है। और चलिए चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। सबसे पहले मैं एक बार पंकज के पास चलता हूं। डॉक्टर पंकज बेनीवाल, ये जब बात हो रही थी, ये फिगर तो पिछली बार से ठीक ठाक कम दिख रहा है। अब ये कैलकुलेटिव कितना जाएगा, 64-65 तक जाएगा या नहीं जाएगा? तो इतना अगर वोटिंग परसेंटेज कम है तो आपको परेशान नहीं होना चाहिए?
नहीं, देखिए, वोटिंग परसेंटेज कम हो ज्यादा हो, मैं ये कहता हूं कि जो मत पेटियों में आज जो ईवीएम में भाग्य बंद हो चुका है Haryana का, वो 4 जून को Haryana में भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में खुलेगा। कम, मैं फिर वही कहूंगा कि उदासीनता सरकार के साथ नहीं थी, उदासीनता सिर्फ विपक्ष के लिए थी, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के वोटर ने वोट किया है, वो 2014 में भी किया, 19 में भी किया और अभी भी किया है। अगर एंटी इनकम्बेंसी, अगर मैं इनकी बात मानूं, क्योंकि बार बार में घुमा फिरा के ये लोग वही बात कर रहे हैं, ऐसा होता तो बम्पर वोटिंग यानी कि 75, 80, 78 ऐसे परसेंटेज वोट होना चाहिए था, जो कि भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में 14 में भी हुआ और 19 में भी हुआ। और अभी जो मतदान कम हुआ है उसमें इनके प्रति उदासीनता है, सरकार के प्रति या सरकार से कोई नाराजगी किसी भी प्रकार के किसी भी दल की नहीं रही।
ठीक,
इसलिए भारतीय जनता पार्टी आश्वस्त है कि 10 की 10 सीटें हम जीतेंगे।
चलिए दीप कमल, स्वागत है आपका। दो सवाल है मेरे आपसे। पहला तो ये है, फीडबैक आपको कैसा मिला? क्योंकि आजकल फीडबैक के कई पैमाने हो गए हैं कि किसकी टेबल बिछी थी, किसकी कुर्सी लगी थी, कौन 3 बजे चला गया था, किसके टेंट के नीचे लोग खड़े थे। तो जेजेपी को लेकर कैसा फीडबैक रहा एक। दूसरा, अगर पोलिंग 4, 5, 6% कम है तो ये सरकार बदल देने वाला जो है वोटिंग पैटर्न नहीं है, आप क्या कहेंगे?
देखिए, जहां तक हमारी पार्टी के लिए रिस्पांस का मैटर है, हमारे नेताओं ने और जो पार्टी के कार्यकर्ता हैं उन्होंने सिरसा, हिसार, भिवानी, महेंद्रगढ़, जींद, सोनीपत, इन क्षेत्रों में खासतौर से पूरा दिन आज भ्रमण किया और जगह जगह पर जो पोलिंग चल रही थी उसका जो जायजा ले सकते थे वो लिया और सब जगह से सेटिस्फैक्ट्री उनको रिस्पॉन्स मिला। जहां से जितनी उम्मीद थी उस हिसाब से वहां पर हमारे कार्यकर्ता या वोटर जो थे वो पोलिंग बूथ पर उन्हें मिले और उसी उत्साह के साथ बात करते हुए दिखे। बाकी जहां तक वोटिंग परसेंटेज का जो एक सस्पेंस है कि उससे क्या होने वाला है क्या नहीं होने वाला है, वो आप भारतीय जनता पार्टी के नेताओं से, प्रवक्ताओं से, कार्यकर्ताओं से बात करेंगे तो आपको खुद पता चल जाएगा कि ये किसके लिए चिंता की घंटी बजी है। और पूरे देश में ही फर्स्ट फेज से ही, पहले चरण से ही, जब उत्तर प्रदेश के अंदर ही 5-6% जो है वो वोटिंग कम दिखी थी और वहां से जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठतम नेताओं की जो लाइन लेंथ है, उनकी जो भाषण की शैली है और भाषण का जो कंटेंट है वो जो बदला था एकदम से वोटिंग परसेंटेज कम होने की वजह से, वो कहीं ना कहीं वो साफ दिखाता है कि ये किसके लिए बड़ी घंटी है। और Haryana के लिए खासतौर से पिछले लोकसभा चुनाव में 58% वोट भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवारों को मिले थे, पूरे विपक्ष को ही मिलाकर 42% वोट मिले थे। हमारी पार्टी को लगभग 5% से थे, कांग्रेस पार्टी को 28% थे और बाकी जो अन्य दल हैं उन सभी को मिलाकर 8-9% वोट और थे। तो ये निश्चित है, ये पक्का है बिल्कुल कि जो 58% वोट पूर्ण बहुमत का या बहुमत से ज्यादा का वोट लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को मिला था, वो घटकर 32, 34, 35% पर आने वाला है। और वो प्रतिशत है जो विधानसभा चुनाव में इनको 36% मिला था, उससे घटकर, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में वही लोग वोट करके आए हैं जो पक्के तौर पर इस विचार के हैं कि Haryana में मनोहर लाल जी ने 9.5 साल में और केंद्र में नरेंद्र मोदी जी ने 10 साल में अच्छा काम किया है और आगे भी जो लोग भारतीय जनता पार्टी में कोई उम्मीद देखते हैं। उसके अलावा जो लोग किसी भावनाओं में बहकर या अलग अलग विचारधारा के हिसाब से नॉन पॉलिटिकल लोग बीजेपी को वोट देते रहे हैं 2014 में, 2019 में, वो पूरी तरीके से या तो गायब रहे हैं या फिर विपक्ष के साथ गए हैं, या उन्होंने अपने घर में बैठकर ये सोचा है कि जो जीत रहा है हार रहा है जीतता रहे, लेकिन बीजेपी के प्रति हमारे मन में कोई जोश या कोई हमदर्दी या कोई एकदम से करंट नहीं है कि हम उठकर जाएं गर्मी में और लाइन में लग कर और वोट देकर आए। ये बिल्कुल सच है और इसका आभास जो है वो भारतीय जनता पार्टी के लोगों को है।
ठीक।
और Haryana में तो मैं ये कह रहा हूं, 4 जून को सबसे बड़ी क्लास उन राजनीतिक महारथियों की लगेगी जिन्होंने भारतीय जनता पार्टी के अंदर यह फैसला करवाया कि 10 की 10 लोकसभा सीटें हम जीते हुए हैं, 10 की 10 अकेले लड़ेंगे और दोबारा से जीत कर ले आएंगे। उन लोगों की प्रॉपर क्लास लगेगी और उनको खड़ा किया जाएगा कटघरे में। मुझे पूरी उम्मीद है कि कहां गया आपका वो आत्मविश्वास। असल में हुआ ये कि 22 मार्च को जैसे ही राम मंदिर
हाँ, इस लाइन को पूरा कीजिए, क्लास लगेगी तब जाके जेजेपी के दिल को तसल्ली मिलेगी।
का जो उद्घाटन हो गया, उसके साथ ही पूरे देश में 400 की बात कहने लगे, 400 का जो माहौल बनाया गया, Haryana भाजपा के लोगों को लगा कि जब पूरे देश में 400 जीत रहे हैं तो Haryana की 10 तो 10 जीत ही जाएंगे।
हाँ
तो उन्होंने Haryana की सरकार को भी अल्पमत में ला दिया इस फैसले के साथ साथ।
ठीक,
आज अल्पमत में चल रही है Haryana की सरकार, और वो कब तक चल रही है एक एक हफ्ता आप गिना जाएगा, क्योंकि अब तक तो सारे लोकसभा में बिजी थे, चंडीगढ़ कोई जाना नहीं चाह रहा था, लेकिन अब सारे विधायक भी चंडीगढ़ की तरफ जाने के लिए फुर्सत में होंगे, वो चाहेंगे कि हो जाए एक बार फ्लोर टेस्ट, क्यों नहीं। तो ये जिन्होंने अति आत्मविश्वास दिखाया है उनकी क्लास लगेगी।
चलिए
और इस माहौल में, इस अति आत्मविश्वास के माहौल में जो कुछ लोग पाला बदलकर दूसरे दल छोड़कर बीजेपी की तरफ गए हैं, वो अब आपको उल्टे कदम चलते हुए दिखाई देंगे, ये पक्का है।
ठीक ठीक है, चलिए। जीते हारे कोई भी, लेकिन दिल को तसल्ली तब मिलेगी जब उन नेताओं की क्लास लगेगी जिन्होंने कॉन्फिडेंस दिया था दीप कमल को। चलिए ठीक है।
बिल्कुल लगनी चाहिए, बिल्कुल लगनी चाहिए।
कमल हांडा जी, भाई ये चुनाव का परसेंटेज कम होना ये इस बात को कहां इंडिकेट करता है कि जी बिल्कुल बदलाव आ गया है, उखाड़ दो, बदल दो, ऐसा माहौल है क्या?
वरुण जी, मैंने अभी वो वीडियोस भी देखी है बहुत सारी, जहां पर मुख्यमंत्री खट्टर जी को मंच से खदेड़ा गया, उनके और जितने भी प्रत्याशी हैं उनको भी खदेड़ा गया, उनको भी खदेड़ा गया।
पूर्व मुख्यमंत्री।
मैं जेजेपी के प्रवक्ता को भी याद दिलाना चाहती हूँ। बाकी देखिए नतीजे 4 जून को आएंगे, जनता सबसे ऊपर है, सर्वोपरि है, ठीक है। लेकिन इतना पक्का है कि भाजपा के पक्ष में तो नहीं आने वाले, ये बात मैं गारंटी के साथ कह सकती हूँ मैं। बाकी जज्बा जब से अलग हुई है, अल्पमत का तो मैं बोलना भूल गई, उन्होंने याद दिला दिया दीप कमल जी ने कि अल्पमत की सरकार, लेकिन फिर भी सर कभी कभी स्किप हो जाती है, ऐसी कोई बात नहीं है, कभी कभी स्किप हो जाती है कोई बात, कई बार कोई टाइम कहने का टाइम भी नहीं मिलता, कई बार ऐसा भी हो जाता है कि टाइम ओवर एकदम से।
इतनी इंपॉर्टेंट बात ही भूल गई आप। कहिए कहिए कहिए
हाँ जी, तो ये भी इनके साथ ही मिले हुए थे, जो इन्होंने जनता पर अत्याचार किए, जो इन्होंने प्रताड़ित किया, जो इन्होंने प्रदेश को लूटा, तो जनता में हर वर्ग, चाहे वो महिलाएं हों, चाहे वो किसान हों, जिनके लिए 7 लेयर बैरिकेडिंग की गई, उनको मारा गया, 750 किसानों की हत्यारी ये सरकार, और कहते हैं हम सबसे बड़े किसान हितैषी।
कहिए।
3 काले कानून भी लाए गए और उनमें से आपने देखा ही है, बाकी उसको मैं क्या दोहराऊं उस चीज को, ठीक है। लेकिन at the same time, am I audible?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, आपकी आवाज आ रही है।
ओके, तो इन्होंने जो जनता के साथ किया, पहलवान बेटियों को रंधवाया गया दिल्ली में खेल कोच के लिए, तो इनके पूर्व सीएम ने ही कह दिया था भाजपा के, मैं संदीप सिंह का इस्तीफा नहीं लूंगा, नहीं लूंगा, नहीं लूंगा। ठीक है, बाकी आपने जितनी लूट मचाई, 55-56 हजार करोड़ का कर्जा था जिसमें इतने काम हुए, कितनी यूनिवर्सिटीज बनी, मैं अगर गिनवा दूं, अगर कहें तो आपकी इजाजत हो तो वरुण जी गिनवाऊं?
छोड़ दीजिए, नहीं नहीं नहीं, छोड़ दीजिए, एनालिसिस करिए आप।
नहीं, अच्छा चलिए ठीक है, बात कर लेती हूँ मैं पूरी।
आपको लग रहा है ये पोलिंग परसेंटेज का मतलब बीजेपी जा रही है।
तो इन्होंने काम तो कोई नहीं किया, 5000 स्कूल ज्यादा इन्होंने बंद करने के काम किए, 37 पेपर लीक इन्होंने किए हैं, युवाओं को पीटा, सरकारी कर्मचारियों को पीटा। उन्होंने तो ऑन एयर बोला कि हम इस सरकार को उखाड़ फेंकेंगे। अब आप देख लीजिए उनकी भी क्या तादाद है, युवा कितने हैं, नशा कितना बढ़ गया है, हर बात पे इनको हर वर्ग अच्छे से जवाब देगा इस बार। ये इस बात को नोट कर लें पंकज जी, मेरी बात को लिख लीजिए आप, दिन समय और कमल हांडा का नाम कि मैंने ये बोला था कि आपने कोई अच्छा काम नहीं किया, आपने लूटा, सिर्फ इधर उधर लाइटें लगा दी बस चमकाने के लिए, जैसे इनके वो मोदी जी की आदत है इवेंट मैनेजमेंट, शो आप बहुत करना थी, ब्राइट चीजें दिखा दी, अंबानी जी की शादी दिखा दी, भाई काम की बात आप बताओ ना जनता को, काम की बात से तो आपको से दूर होते हो, कभी इंफॉर्मेशन पहुंचने ही नहीं देते, पत्रकारों को जेल भेज देते हो।
ठीक, चलिए कमल जी मैं आऊंगा आपके जी, ठीक है, चलिए चलिए कमल जी, कमल जी,
अभी एक पत्रकार का एग्जाम्पल देना चाहूंगी, वरुण जी प्लीज अलाउ।
कमल जी
यूपी में एक पत्रकार महिलाओं से पूछा था, भाई आप यहाँ किस लिए आए हुए, अमित शाह जी की रैली चल रही थी, तो एक प्रवक्ता पूछते जी आप वीडियो बनाना बंद करो, कहता नहीं मैं तो पूछ रहा हूँ इनसे, मैं वीडियो बना रहा हूँ, तो उसमें क्या बुरी बात है, मैं पत्रकार हूँ। कहते तुम अभी जरा ठहरो। आगे 10-15 गुंडे, इन्होंने गुंडे पैदा किए हैं बीजेपी ने, मैं
आइए दिल्ली आइए, Haryana पे आते हैं प्लीज।
आती हूँ, Haryana पे भी आती हूँ मैं। इन्होंने गुंडे ही पैदा किए हैं। उस आदमी को, राघव त्रिवेदी को, इन्होंने पेट में 150 मुक्के मारे और वो दर्द से करा रहा था हॉस्पिटल में। मतलब इनमें इंसानियत खत्म है, इनमें इनको कोई मतलब नहीं है। मणिपुर भी जलता है, इनको कोई मतलब नहीं है किसी भी चीज के लिए।
अब मैं अगर इसकी डेप्थ में जाऊंगा ना तो बहुत लंबी चर्चा हो जाएगी।
मतलब Haryana प्रदेश में इन्होंने कुछ काम नहीं किया है, मैं बता रही हूँ, मैं कोई काम नहीं किया है, सिर्फ लाइटें लगवाई है, राउंड अबाउट छोटे किए हैं, जो वो पोस्ट पर lights जो ऑलरेडी हमने लगवाई हुई थी, सोलर लाइट्स भी लगवाई हुई थी हमारी कांग्रेस सरकार ने, इन्होंने पोस्ट के राउंड वो कलर लाइट्स लगवा के, मतलब समझ नहीं आया मुझे इन्होंने करा क्या।
ठीक है, ठीक है कमल जी, ठीक है कमल जी, जी जी कमल जी बस ठीक है। रजवंत भाई आवाज मिल रही है आपको?
जी बिल्कुल बिल्कुल मिल रही है जी।
रजवंत भाई, जैसे आपने कहा या बाकी लोग कह रहे हैं कि बीजेपी से नाराज है वोटर और इसलिए या तो वोट डालने नहीं आया या फिर जो कम वोट डला है वो बीजेपी के खिलाफ गया। तो ये जो कम वोट डला है, ये जो बीजेपी से नाराजगी है, ये किसी एक को गई है या पूरे विपक्ष में बट गई वोट?
ये चीज, यही तो चीज देखने की जरूरत है।
वरुण जी आपकी आवाज कट के आ रही है।
मैं बार बार यही तो चीज कह रहा हूँ कि भारतीय जनता पार्टी के जो वोटर थे, एक्चुअल जो वोटर थे, वो ये तो है नहीं कि जो गांव के ग्रामीण थे वो बीजेपी के वोटर थे। गांव जो बीजेपी के जो वोटर थे वो निश्चित तौर पर पूंजीपति थे, शहरी क्षेत्र में थे। और आप देख रहे हैं कि शहरी क्षेत्र
क्षेत्र में बहुत परसेंटेज कम हुआ है। और दो चीजें आती है कि जहां पर 70% 75% जहां पर वोट पोल हो रही थी और वहां पर अगर 50 और 50 और 60 के बीच में अगर वोट पोल हो रही है तो जो डिफरेंस है वो कहीं ना कहीं ये भारतीय जनता पार्टी जो 2-2 3-3 लाख वोटों से जीतने का दावा कर रही थी, इस बार इस प्रकार का दावा नहीं है। इस बार मार्जिन बिल्कुल कम रहेगा, चाहे वो बीजेपी का रहे चाहे दूसरे दलों का रहे, मार्जिन कम रहेगा। कारण क्या था उसका कि जो लोग भारतीय जनता पार्टी को वोट दे रहे थे, एक तो वो आपने जो बात कही थी कि धूप की वजह से, शायद गर्मी की वजह से ना हो, गर्मी की बात नहीं थी। दूसरी बात यह थी कि वो ये लोग रहे थे कि हम धूप में क्यों जाए, होना तो कुछ है नहीं। भारतीय जनता पार्टी को वोट दिया, काम कुछ किया नहीं, मुद्दे वही विकास के थे। क्या आपने देखा कि पूरे चुनाव में कहीं विकास के मुद्दे सामने आए? ये कहीं ना कहीं जनता को बरगला कर एक दूसरे के ऊपर आरोप प्रत्यारोप लगाकर चर्चा करते रहे, चुनाव लड़ते रहे, कहीं पर भी विकास का मुद्दा नहीं आया, कहीं पर भी रोजगार का मुद्दा नहीं आया, कहीं पर भी महंगाई का मुद्दा नहीं आया। जनता देख रही थी कि जो भारतीय जनता पार्टी जो इन मुद्दों से ध्यान भटकाकर वोट बटोरने का काम कर रही है, जनता उनके बहकावे में नहीं आई। वो कहीं ना कहीं दूसरे दलों के बजाय अपने घर बैठना पसंद किया, उन्होंने वोट डालने का काम नहीं किया।
ठीक
और जिन लोगों में विरोध था वो लोग बूथ तक पहुंचे हैं, उन्होंने सरकार के खिलाफ अपना वोट डाला है। उन्होंने अब ये किस दल के पास जाएगा, इनेलो के पास जाएगा, कांग्रेस के पास जाएगा या किसी और दल के पास जाएगा, इस चीज के बारे में कहना बहुत जल्दबाजी होगी। लेकिन मैं आपको इस चीज के लिए आश्वस्त करना चाहूंगा कि अंबाला की और कुरुक्षेत्र की हिसार की बात, सिरसा की बात मैं आपको बताना चाहूंगा कि जब किसान आंदोलन जब चला तो ये लोग कहीं ना कहीं इनकी एक भूमिका, बड़ी भूमिका थी और इसी चीज के लिए हो सकता है कि वहां पर विरोध भी बहुत ज्यादा हो और उन्होंने सरकार के खिलाफ अपना गुस्सा प्रकट वोट डालकर भी किया हो। तो इस चीज का भी अंदाजा लगा ले, कोई बड़ी बात नहीं होगी कि कई बार विरोध इस प्रकार का भी हो जाता है कि वो सरकार के खिलाफ भी पूर्ण बहुमत की वो कर देते हैं, बम्पर वोटिंग करके भी विरोध जता सकते हैं।
ठीक ठीक है, ठीक है। पंकज बेनीवाल भाई, ये कमोबेश एक भाव है कि आपका जो वोटर है वो वोट डालने नहीं निकला और जो ये 5% की कमी दिख रही है, अप्रोक्सीमेटली 5% 6% की कमी दिख रही है, इसके पीछे मूल भाव जो जितने भी आपके मित्र यहाँ बैठे हैं सबका यही है कि निराशा थी और जो वोटर निकला है वो ग्रामीण निकला है और जो आपका परंपरागत वोटर माना जाता है शहरी वोटर, वो नहीं निकला है और इसलिए जो नतीजे हैं, जो लाखों की जीत थी या जो ऐसी चीजें थी, वो इस बार नहीं होने वाली हैं।
लेकिन जीत तो भारतीय जनता पार्टी रही है वरुण भाई, ये भी तो सभी मान ही रहे हैं। ये जीत का अंतर कम करने की बात कर रहे हैं, लेकिन यूं नहीं कह रहे कि भारतीय जनता पार्टी हारेगी। भारतीय जनता पार्टी निश्चित तौर पर जीतेगी।
नहीं, मैंने ये नहीं कहा ये नहीं कहा मैंने।
और नहीं, कोई नहीं यशवंत भाई, मैं आपको टारगेट कर ही नहीं रहा।
मैंने ये कहा है कि जो लाखों लाखों से जीत रहे थे अब वो 50-60 हजार से हार जाएंगे।
मैं तो सभी का मूल जो बात थी मैं तो उसको कहा, मैं आपको टारगेट नहीं कर रहा, मैं आपकी बात कर ही नहीं रहा,
मैं ये नहीं कह रहा कि दूसरे दलों को उसको ज्यादा वोटों से हरा देंगे। नहीं, टारगेट नहीं, मैं वैसे बताना चाह रहा हूं बेनीवाल जी।
क्योंकि अगर उदासीनता, मैं फिर वही बोलूंगा, भारतीय जनता पार्टी के साथ नहीं थी। उदासीनता इनेलो के प्रति थी, इंडिया अलायंस के प्रति थी, जेजेपी के प्रति थी। इनके लोग इनको वोट करने नहीं निकले। क्यों निकले? क्योंकि इनेलो और जेजेपी का वोटर इनके पास जाके वोट करेगा।
नहीं, जब इनेलो का तो अगर मैं मान के चलूं अम्बाला, सिरसा, करनाल में, कुरुक्षेत्र में यहाँ पर ज्यादा प्रभाव है।
क्यों? क्योंकि ये ना तो किसी 3 में ना 13 में, और इंडिया अलायंस के जो कैंडिडेट्स थे उनका इतना जनाधार नहीं था और ना ही वो जनता तक अपनी बात को पहुंचा पाए।
अगर दक्षिण Haryana की बात करें, यहाँ पर क्यों वोट नहीं पड़ा? यहाँ पर बताए ना, गुड़गांव, बादशाहपुर में इनेलो का तो हम ये कह सकते हैं कि कमजोर है, वहां पर वोट कम क्यों पड़े वो बताओ।
इसीलिए सिर्फ और सिर्फ भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में वोट हुआ है।
वहां पर
जितना वोट परसेंटेज कम हुआ है, जो पिछली बार इनको मिला है वोट परसेंटेज, वो भी इनको अब की बार नहीं मिलने वाला है। इसलिए चिंता की लकीरें इनके मस्तिष्क पे साफ नजर आ रही हैं, चाहे वो इंडिया अलायंस हो, चाहे इनेलो हो, चाहे जेजेपी हो।
कल सुबह देना और टाइम
लेकिन भारतीय जनता पार्टी के मस्तिष्क के ऊपर कोई भी चिंता की लकीरें नहीं है, क्योंकि जनता जनार्दन का आशीर्वाद, प्यार लगातार मिला है। मैं तो बता रहा हूं कि मैं तो घूमा हूं, आज बहुत सारे बूथों पर गया तो भारतीय जनता पार्टी के बूथों पर ही जो सबसे ज्यादा भीड़ देखने को मिली, ना तो इनेलो के उसमें थी, ना जेजेपी के उसमें थी। राहुल फाजिलपुरिया के तो कई जगह टेंट भी नहीं लगे हुए थे कि वोट की को पर्ची भी बना के दे दे। मैं गुड़गांव की आपको बात बता रहा हूं, ना ही इनेलो के कहीं पे टेंट लगे हुए थे, इंडिया अलायंस के भी कई जगह टेंट नहीं थे, एक दो जगह थे, लेकिन वहां पर जनता इनसे पर्ची मांगने नहीं आ रही थी। तो सारे का सारा जो है इनका वोटर नहीं पहुंचा, इनका
जनता इस बार किसी के पास भी पर्ची मांगने नहीं गई, ये कहने की बात है। वरुण जी, मैं इस चीज को क्लियर कर सकता हूँ, मैं क्लियर कर सकता हूँ वरुण जी इस चीज के लिए।
जो वोटर था वो वोटर नहीं पहुंचा है मतदान करने के लिए।
पर्ची के लिए अगर ये कहते हैं कि पर्ची बनाने मांगने से अगर इनको वोट मिला है तो वोट नहीं मिला।
भारतीय जनता पार्टी का एक एक वोटर पहुंचा है मोदी जी को वोट देने के लिए, भारतीय जनता पार्टी को वोट देने के लिए।
लेकिन वो पर्ची की एक परंपरा तो है ना, वो
नहीं, मैं बता देता हूँ, उसको क्लियर कर देता हूँ वरुण भाई। इस बार मैं खुद गया हूँ, मैंने पर्ची नहीं बनवाई। इलेक्शन कमीशन की तरफ से मैंने उनके वहां पर 1950 में मैंने मैसेज किया, मेरा नंबर आ गया, मैं जाकर वहां पर दे आया, मैंने पर्ची बनवाई नहीं।
नहीं
तो इस चीज को क्या कहेंगे यहाँ पर?
नहीं भाई, आज मैंने भी वोट डालने से पहले अपने कंप्यूटर से ही पर्ची निकाली।
हो गया और क्यों
तो मैं भी वही चीज बता रहा हूँ, मैंने भी कंप्यूटर पर्ची डलवाई है।
हाँ,
इसका मतलब क्या है? मैं खुद बता रहा हूँ, मैंने, मेरे परिवार ने किसी ने भी पर्ची नहीं बनवाई। इसका मतलब क्या? हम वोट डालने निकले गए।
बहुत कम परसेंटेज था ऐसा, बट मैक्सिमम लोग उन्हीं के पास पहुंच रहे थे जहां पर टेंट लगे हुए थे।
आ रहा हूं कमल जी, आ रहा हूं।
कंफर्मेशन के लिए पहुंच रहे थे लोग कि यही है क्या मेरी स्लिप, और फिर जाकर के वो मतदान केंद्र में जा रहे हैं।
ठीक है, ठीक है। दीप कमल भाई, ये परंपरागत जो चुनाव लड़ा जाता है, जिसको हम बचपन से देखते आए हैं, उसमें टेबल पर्ची का इंपैक्ट आज भी रहता है क्या?
वोट डालने गया वहाँ लगभग सारे लोग, क्योंकि घरों तक भी चुनाव आयोग की तरफ से जो पूरी वोटर स्लिप है वो पहुंचाई गई थी, उसको लेकर ही आ रहे थे। अगर कोई बाहर रहता है और उस तक नहीं पहुंची है किसी कारण से, या वो भूल आया है घर पे, तो वो किसी बूथ पर उस पर चला जाता है काउंटर पर और वहां से पर्ची बनवा लेता है। और बेसिकली जब आपको बूथ नंबर आपका पता हो तो उसके बाद जो पर्ची रह जाती है उसमें सिर्फ आपकी वोट संख्या जानना जरूरी होती है। मान लीजिए आपके बूथ पर 900 वोट है, आमतौर पर 900 हजार होते हैं, तो आपकी अगर उसमें वोट संख्या 520 है तो आपको इतना ही पता होना चाहिए कि आपकी वोट संख्या 520 है।
हम्म
और बूथ नंबर आपको पता होता है कि 15 है, 16 है, 22 है, 222 है, कितना है वो आपको पता होता है आमतौर पे। और आपको वोट का क्रमांक बताना होता है अंदर जाकर कि आपका सीरियल नंबर आपकी वोटर लिस्ट में इतना है। इस जो पर्ची है उसका मतलब सिर्फ इतना होता है, बाकी तो आपका I card है उसके ऊपर आपका और आपके पिता का नाम सब होता है, वो सारी जानकारी होती है।
मैं अब हेडफोन लगा लिया, मैं डायरेक्ट connect.
लेकिन मैं ये कह रहा हूँ, देखिए, और ये बात भी कि किसके उस पर कितनी भीड़ रहती है, क्या रहती है, ये एक जरूर संकेत देता है। लेकिन जितनी गर्मी आज थी उसके हिसाब से कोई लोग बार बार हमेशा वहां बैठे ही रहे हों या बैठे रहे कई कई घंटे, ये संभव नहीं था।
नौ तपा।
और आमतौर पर वोटर हैं भी बाहर बैठते कहीं हैं, बातचीत किसी से करते हैं और अंदर जाकर वोट तो अपने मन मुताबिक देते हैं किसी को। भाव ये है, जैसे मैं इसमें कोई दो राय नहीं है, 58% वोट थे, चाहे पंकज जी को आज अच्छा लगे या ना लगे, 4 तारीख को जो रिजल्ट आएगा,
आप बहुत बड़ा दावा कर रहे हैं, आप 22% वोट स्विंग का दावा कर रहे हैं दीप कमल,
दोबारा एक बार पूछ,
आप 22% वोट स्विंग का दावा कर रहे हैं, आप कह रहे हैं 58 से 36 पे आ जाएंगे, ये बहुत बड़ा दावा है।
22% तो 4 महीने में ही हो गया था 2019 में।
लोकसभा की बात कर रहा हूं मैं।
नहीं, वो हो तो गया था ना, हो तो गया था ना, अप्रैल मई से लेकर अक्टूबर में हो गया था ना 2019 में।
हाँ। अरे भाई तब तो कुछ लोगों ने घग्गर पार की बातें की थी ना।
58 से घट के 36 आ गया था ना। और तब 58 जो पड़ा था वो नरेंद्र मोदी जी के नाम पर था, उनकी लोकप्रियता थी, उनके बारे में किसी को कोई डाउट, कोई शक, कोई उनके बारे में कोई ऐसी घमंड वाली बात या बेतुकी बातें लोगों में चर्चा में नहीं होती थी।
1.5 लाख वोट टोटल आएगी, टोटल 1.5 लाख वोट आएगी।
और पुलवामा घटा था, सर्जिकल स्ट्राइक की बातें होती थी, अभिनंदन का विषय चल रहा था पूरे देश में, वो सारी बातें जुड़कर, और जो विपक्ष का जो अलायंस था उस वक्त, जो कांग्रेस पार्टी या बाकी लोग राष्ट्रीय स्तर पर थे, वो बहुत ज्यादा बिखरे हुए थे, उससे किसी को उम्मीद नहीं थी।
हम्म हम्म हम्म
तो सब लोग जो है वो यही चाह रहे थे कि जो सरकार 5 साल से चल रही है वो दोबारा से चलती रहे। और Haryana में 6-6 लाख से लोग जीते हैं, करनाल में 6 लाख से बीजेपी जीती, फरीदाबाद में 4 लाख से जीती, और 2-3 जगह 3-3 4-4 लाख से जीती।
हम्म फरीदाबाद।
हमारे हिसार में 3.25 लाख से ब्रजेंद्र जीत गए नए आके, दुष्यंत चौटाला को हरा के, और दीपेंद्र हुड्डा हार गए, भूपेंद्र हुड्डा हार गए। तो वो माहौल टोटली अलग था। उसी ओवर कॉन्फिडेंस ने इस बार गलती करवाई है कि हाँ लोकसभा चुनाव में हमारे लिए वोट पड़ते हैं, फ्री में वोट पड़ते हैं।
हम्म
उस चक्कर में मैं कह रहा हूं ये पक्की वाली बड़ी वाली गलती कर ली है। इसका इंपैक्ट Haryana की मौजूदा सरकार पर भी पड़ेगा और जो अक्टूबर में चुनाव होने वाले हैं उसके जो प्रोस्पेक्ट हैं बीजेपी के लिए उन पर भी बहुत ज्यादा पड़ेगा। मैं कह रहा हूं उल्टी लाइन आपको चलती हुई दिखेगी।
और अब बीजेपी आपसे समर्थन मांग ले तो?
जो 2-3 महीने में पंकज बेनीवाल जी भी उसमें शामिल है, जो लोग गए हैं उधर चलते हुए वो कुछ उनमें से वापस उल्टे कदम भी दिखेंगे आपको।
मैं कह रहा हूं 4 जून के बाद बीजेपी आपसे समर्थन मांग ले तो,
क्या मांग ले?
दे देंगे,
4 जून के बाद बीजेपी आपसे समर्थन मांग ले तो विचार कर लेंगे।
दे देंगे, घर चल के जाएंगे, घर चले जाएंगे, दे देंगे।
<laughs> वो
<laughs>
छोड़ आए हम वो गलियां, <laughs> हम छोड़ आए वो गलियां।
चलिए, हाइपोथेटिकल बात वैसे
दीप कमल जी चले जाओगे।
अच्छा, एक बात मैं जोड़ना चाहता हूँ, एक बात मैं जोड़ना चाहता हूँ क्योंकि देखिए वो जरूरी है।
दीप कमल भाई अपने 10 MLA संभाल के रखो बस।
कमल हांडा जी ने कहा कि बीजेपी के लोगों ने किसी पत्रकार को पीटा या किसी ऐसे कोई बात हिंसा हुई। अभी अभी मेरे फोन में मैसेज आया है, भरत सिंह बेनीवाल कांग्रेस पार्टी के पूर्व विधायक हैं इलाहाबाद से, उन्होंने सिरसा में एक दुकानदार को पीट दिया है, एक शरीफ से दुकानदार को, अभी आधा घंटा एक घंटा पहले, सिर्फ कुछ आपसी बातचीत बहस को लेकर।
महाराष्ट्र में
उचाना में जयप्रकाश के लोगों ने जो नैना सिंह चौटाला जी के काफिले पर ईंट फेंकी, पत्थर फेंकी, महिलाओं से अभद्रता की, वो सबने देख लिया है। ये सबसे बड़ा लोकतंत्र का दुर्भाग्य है कि एक घमंडी पार्टी से लोग दुखी होकर अगर दूसरे विकल्प की तरफ जाते हैं तो उनके अंदर आने से पहले ही घमंड आ जाता है, आने से पहले इस बात का गुरूर आ जाता है। ये जो बाइपोलर सिचुएशन है कि ये नहीं तो ये, ये नहीं तो ये, ये सबसे बड़ी खतरनाक चीज है। अभी लोकसभा चुनाव में मुझे लगता है इस बार तो देखिए लोग ऐसे ही जाएंगे, क्योंकि बीजेपी को हराने की इच्छा कुछ लोगों में इतनी ज्यादा है, गांव में खासतौर से इतनी ज्यादा है कि उनको जो जीतता हुआ दिखेगा किसी भी पार्टी का हो, मैं कह देता हूं वो कांग्रेस पार्टी का अगर हो बीजेपी से तो उसको वोट डालेंगे। इस बार तो ये पूरा उनको, क्योंकि और कोई रास्ता नहीं है। ऐसा नहीं है कि किसी को 50,000 वोट आ रहे हैं उसी को आप वोट डालते जाओ तो वो 5 लाख वोट पे चला जाएगा, ऐसा नहीं होता है। जो पहले से 4 4.5 लाख पे खड़ा है वही तो 5 लाख पे पहुंचेगा।
ठीक है, बिल्कुल
तो ये फायदा मिलता है प्रमुख विपक्षी पार्टी को कि उसको वो वोट भी मिल जाता है जो उसका नहीं होता है, लेकिन क्योंकि उसके अंदर हराने की क्षमता होती है इस वजह से मिल जाता है।
ठीक है।
और इसका घमंड गुमान कांग्रेस में अभी से आने लग गया है। ये वो ना मान के चले जो कि जो वोट मिलने वाला है 4 जून को वो कांग्रेसी वोट है, ये ना माने, वो बीजेपी को हराने की इच्छा रखने वालों का वोट है जो आज के दिन कांग्रेस में या इंडिया अलायंस में एक उम्मीद देखता है।
कमल हांडा जी, ठीक है, ठीक
लेकिन अगर घमंड वहां दिखेगा तो 4-4 महीने में 22% वोट डाउन आता है, कुछ भी होगा अक्टूबर में, कुछ भी हो जाएगा।
ठीक है। कमल हांडा जी,
हाँ जी सर, मैं इनको आवाज इनकी कट रही थी, सुन नहीं पाई, आप इनका सवाल दोहरा दीजिए, मैं जवाब दे देती हूँ। मैं
ये कुछ घटनाएं बता रहे थे कि आपके जो जयप्रकाश जी हैं उन्होंने इनकी पार्टी के उम्मीदवार के काफिले पे हमला करवाया, कुछ और घटनाएं वो कह रहे हैं आप में अभी से घमंड आना शुरू हो गया आप लोगों में।
बिल्कुल नहीं, गलत कह रहे हैं ये, सिर्फ अपने वोट बढ़ाने के लिए, अपनी पार्टी का इंप्रेशन बढ़ाने के लिए, क्योंकि इनका इंप्रेशन जो है, सुन तो लीजिए सर, अपना इंप्रेशन बढ़ाने, हाँ सॉरी वो बार बार निकल जाता है क्योंकि पहले की हम डिबेट्स कर रहे हैं, इन्हीं पर बातों पर हो रही है ना, तो मुंह से निकल जाता है।
अब कहां वोट बढ़ेंगे? हाँ जी जी, नहीं नहीं, प्लीज प्लीज बोलिए।
I am sorry for that. ये सिर्फ अपने जो है अपना इंप्रेशन जमाने के लिए ऐसी बातें कर रहे हैं कि घमंड हमें पहले ही आ गया। घमंड तो आप में आ गया था दीप कमल जी, जब आप भाजपा के साथ जुड़े हुए थे, तब आपने परवानी की पहलवान बेटियां पिटने दी, आपने किसानों को पिटने दिया, 7 लेयर बैरिकेडिंग करी, बाढ़ में कोई राहत नहीं दी, कुछ नहीं किया आपने। आप इनके साथ खूब मजे लिए आपने, और खूब हम तो कहते थे भाजपा जज्बा भाई भाई, प्रदेश बेचकर खाई मलाई। और पंकज बेनीवाल जी को एक बात का जवाब देना चाहूंगी, इन्होंने कहा कि हमें जनता का आशीर्वाद मिलेगा। जरा अर्ज कीजिएगा जनाब, किस बात का आशीर्वाद मिलेगा आपको? क्या काम किया है आपने? कोई आपने यूनिवर्सिटीज बनाई है, कोई पावर प्लांट लगाया, कुछ किया हो तो उसके बल पर वोट मांगिए, आप उसके दम पर वोट मांगिए। दूसरी बात, आज तक इतिहास में, वेट कीजिए, आज तक इतिहास में किसी भी प्रधानमंत्री ने हमारे शहीदों के नाम पर वोट नहीं मांगा।
मांग चुके हैं वोट और जनता दे चुकी है वोट। कमल हांडा जी, आप कल की डिबेटों के बाहर निकलेगा, गेयर बदलने की जरूरत है आपको।
पुलवामा को 5 साल हो गए, एसआईटी बनी, लेकिन अभी तक कोई रिजल्ट नहीं आया। आप उनके मंगलसूत्र की बात नहीं परवाह की आपने।
चलिए जल्दी जल्दी क्विक, 57 हो गए हैं, ठीक है, जल्दी जल्दी प्लीज।
हाँ जी, बोलो कुछ और।
हाँ प्लीज जल्दी से जल्दी से, फिर मेरे को जाना है, जल्दी।
हाँ बस यही है, बाकी तो और क्या कहना है वरुण जी।
चलिए ठीक है, रजवंत डहीनवाल, ठीक है।
4 जून को पेटियां खुलेंगी, अगर इन्होंने कोई घपला नहीं किया हो तो, क्योंकि 1 करोड़ 7 लाख का कर चुके हैं ये भाजपा ही।
हाँ अभी भी देखिए, अगर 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 मगर की बड़ी अभी है स्थिति।
एक नहीं, अगर मगर की बात नहीं है, 7C का फॉर्म नहीं दिया इन्होंने किसी को। इलेक्शन कमीशन भी 11 दिन बाद डेटा डाल रहे, जबकि नेक्स्ट डे ही डाल दिया जाता है, क्योंकि जब पोलिंग एजेंट होता है सेम डे ही सारी चीजें काम पूरे करके कि इतने बूथ पर इतने वोट पड़े, वो इलेक्शन कमीशन को देता है, वो अपनी वेबसाइट पर डालता है। जो ये काम नहीं कर रहे हैं, 11 दिन बाद डाल रहे हैं ये, तो चीटिंग तो ये कर रहे हैं, फिर भी आप सत्ता में आने वाले थे, मोदी जी प्रधानमंत्री नहीं बनेंगे, लिख कर ले लीजिए।
चलिए ठीक है, क्विक क्विक क्विक, अगर मगर की डगर, रजवंत डहीनवाल जल्दी से बताएं, 4 जून को इंडियन नेशनल लोकदल, मैंने पूरे Haryana में घूम के यही पूछा 4 जून को क्या होगा, बताइए जल्दी से।
बस 4 जून को देखिए क्या होता है, वो 4 जून को चमत्कार ही होगा, मैं ये कह सकती हूँ, चमत्कार होगा,
देखिए वरुण भाई, 4 जून को इंडियन नेशनल दल पार्टी जैसी आज है ऐसी ही 4 जून को रहेगा। वही रजवंत डहीनवाल आपके साथ डिबेट करेगा।
चमत्कार होगा सर।
जनता का जो आशीर्वाद मिलेगा उसको सरमाते रखेंगे, आगे के लिए तैयारी करेंगे। इस चीज में बिल्कुल भी कोई दो राय नहीं है।
ठीक है,
दूसरी बात वरुण जी, एक चीज मैं बताना चाह रहा हूँ, अभी इलेक्शन खत्म हुआ है 6 बजे और अभी हम जो डाटा लेके बात हम डिस्कस कर रहे हैं कि 60% हो गया, और अगर यही डाटा अगर हमें एक दिन बाद मिल जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर 11-11 दिन के बाद अगर डाटा मिलता है तो कहीं ना कहीं देखो शक शंका जरूर होती है।
ठीक,
एक दिन में कर दे, 2 दिन में कर दे, इस चीज में कोई दो राय नहीं होती। लेकिन अगर 1 करोड़ 7 लाख वोटों को 11 दिन बाद अगर बढ़ाया जाएगा तो स्वाभाविक है क्वेश्चन मार्क लगेगा।
चलिए सर, समय समय दीप कमल, क्योंकि अभी आपकी पार्टी ने बहुत सारे संकट देखे हैं, क्या ये चुनाव आपके लिए कोई एनर्जी का काम करने वाला है, इसके नतीजे?
नहीं, 100% जो 2 महीने पहले हमारी पार्टी की स्थिति थी और पार्टी का जो फीडबैक था हमें फील्ड से लोगों का, या हमारे जो लोग छोड़ रहे थे, हमने 2 महीने में जितना लोगों के बीच में जाकर उसको जो कवर कर सकते थे या लोगों से राय ले सकते थे, लोगों का जो भी उनके हमारी भावना थी हमारे प्रति, जो भी चाहे गुस्सा था, नाराजगी थी, कुछ भी भाव था, वो हमने बहुत बखूबी किया है। और ये क्रम अभी अगले इसी महीने से आगे और भी जारी रहेगा। हम लोगों से मिलते रहेंगे, उनको अपनी बात समझाते रहेंगे।
ठीक है,
और हमने देखा है कि समझाने से लोग समझते हैं, ये हमने पिछले 1.5-2 महीने में देखा है।
हम्म हम्म
और जैसा कि वोटों की बात है, जहां तक मैं मानता हूं कि जैसे मैं जो आंकड़ा आपको बता रहा था कि पिछली बार विपक्ष को सिर्फ 42% वोट मिले थे Haryana में लोकसभा चुनाव में, सिर्फ 42%, जो लोकसभा में विधानसभा में जाते जाते 64% हो गए थे।
हम्म हम्म
42 से बढ़कर विपक्ष के वोट 64% हो गए थे बीजेपी के खिलाफ।
हम्म
इस बार विपक्ष को जो वोट मिलेंगे वो लगभग 60% मिलेंगे अभी, सिर्फ अभी लोकसभा चुनाव में 60% से ज्यादा, और वो विधानसभा में जाते जाते 80% होने वाले टोटल विपक्ष के वोट।
ठीक, चलिए 7 बज गए, क्विक से पंकज, अगर आपने कुछ नहीं किया ऐसा तो फिर आप इस बार मुश्किल में हैं।
अब तो बीजेपी संभाल सकते हैं।
नहीं, कोई मुश्किल नहीं है, क्योंकि Haryana की जनता का भरपूर प्यार और आशीर्वाद मिल रहा है और जो 4 जून को नतीजे आएंगे वो सबके सामने होंगे।
ये नहीं मानेंगे।
जो दीप कमल सारण जी बात कर रहे हैं कि इतना हो गया, ये वही लोग हैं जो 10 सीटें ले गए थे भाजपा के खिलाफ ही। वो सारी वोटें भी इन्होंने कैसे पोलराइज की थी वो यही जानते हैं, क्योंकि वो जो वोट परसेंटेज छीना गया था या कट गया था वो यही वोट परसेंटेज है। लेकिन लोकसभा चुनाव में विपरीत परिस्थितियां हैं, यहां पर सारा भारतीय जनता पार्टी मोदी जी के लिए ही अब वोट डल रहा है, ना कि इंडिया अलायंस के लिए, ना जेजेपी के लिए, इनेलो के लिए। जब 4 जून को हम नतीजे देखेंगे तो भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में सभी को नजर आएंगे।
चलिए, लगभग 3 महीने से चल रही एक चुनावी प्रक्रिया का अहम हिस्सा मतदान आज संपन्न हो गया। थोड़ा सा रिलीफ सब ले सकते हैं, लेकिन इंतजार 4 जून का है। आप चारों मेहमानों को जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। सियासी अखाड़ा देख रहे थे आप, रुक रहे कुछ देर के लिए, खबरों का सिलसिला लगातार जारी है।